JAGTE RAHO. अष्टावक्र जनक को समझाते हैं, हे जनक, यह संपूर्ण दृश्य प्रपंच तुमसे भरपूर है और वस्तुतः तुमसे ही ओतप्रोत है। तुम शुद्ध बुद्ध स्वरूप हो, तुम शुद्ध चित्त वाले मत बनो। क्या समझाते हैं अष्टावक्र? जनक, संपूर्ण जगत तुमसे ओतप्रोत है। आई ना वही बात, कण कण में परमात्मा। अष्टावक्र जनक को कहते हैं कि तुम दृष्टा हो, साक्षी हो, ब्रह्म हो। दूसरी तरफ वह बताते हैं संपूर्ण जगत तुमसे ही ओतप्रोत है, यानी कि जो दृष्टा है, जो साक्षी है, जो ब्रह्म है, संपूर्ण जगत उससे ओतप्रोत है। वही बात कण कण में परमात्मा, जर्रे जर्रे में खुदा। यही तो मैं तुम्हें समझाना चाह रहा हूँ। तुम इस बात को समझो। तुम परमात्मा को किसी मूर्ति विशेष में मत ढूंढो। परमात्मा तुम्हें जब भी मिलेगा तभी ध्यान रखना, वह तुम्हें संपूर्ण संसार में व्याप्त मिलेगा। कब मिलेगा? जब तुम स्वयं परमात्मा का अनुभव करोगे। एक दृष्टांत सुनो। जब कभी तुम घर से, अपने घर के किसी सदस्य से लड़कर घर से बाहर जाओगे तो ध्यान रखना, तुम्हें जो भी मिलेगा रास्ते में वह भी तुम्हें ऐसा ही प्रतीत होगा कि वह तुम्हें बुरा भला बोल रहा है, तुम उससे लड़ना चाहते हो। दूसरी तरफ जब तुम घर से प्रेम से निकलोगे, प्रेम में होके जाओगे, तो तुम्हें पूरा विश्व, पूरा संसार प्रेम में दिखाई देगा। तुम ध्यान रखना, तुम जिस रंग का चश्मा चढ़ाकर आँख आँख पर जिस रंग का चश्मा चढ़ाओगे, फिर घर से निकलोगे तो दुनिया उसी रंग की नजर आएगी। मैं इसीलिए कहता हूँ कि तुम प्रेम का चश्मा चढ़ाकर संसार में निकलो, फिर दुनिया प्रेम में नजर आएगी।
अगर तुम्हें परमात्मा के दर्शन करने हैं तो घर से ही परमात्मा का चश्मा चढ़ाकर निकलना, तभी परमात्मा कण कण में दृष्टिगोचर होगा, अन्यथा नहीं। अष्टावक्र जनक से कहते हैं, तुमसे सारा जगत ओतप्रोत है, यानी जो तुम हो या जो तुम में है वही समस्त संसार में विराजमान है। गुलाब के फूल में, कमल के फूल में, तुलसी के पौधे में, पीपल के वृक्ष में, केले के वृक्ष में, इत्यादि इत्यादि। उस परमात्मा के अलावा संसार में कुछ है ही नहीं। ध्यान देना, जब तुम प्रेम भरी दृष्टि से देखोगे, जब तुम उस परमात्मा को देखोगे, अपनेपन से देखोगे, तो हर वस्तु तुम्हें परमात्मा स्वरूप ही नजर आएगी। फिर राम में भी परमात्मा, रावण में भी परमात्मा, तभी तुम्हें पता चलेगा। वरना तो तुम देखते हो, हर वर्ष तुम रामलीला देखते हो, रामलीला देख के आ, आते हो और रावण को जला आते हो। परमात्मा का अनुभव हुआ ही नहीं, दृष्टि परमात्मा तक पहुंची ही नहीं। राम में परमात्मा दिखा, रावण बिना परमात्मा के जीवित। क्या विडंबना है। जरा ध्यान से सोचो तो सही। वह जो पात्र करने आए थे वह कर रहे हैं, तुम अपने पात्र का ध्यान दो। हे जनक, तुझसे ही सारा जगत व्याप्त है। तुझसे का तात्पर्य दृष्टा से है, जनक की ध्येय से नहीं। मैं तुम्हें बार बार यही तो बोलता हूँ कि तुम मुझे मेरी ध्येय के साथ मत जोड़ना, तुम मुझे दृष्टा ही जानना। जिस प्रकार तुम स्वयं दृष्टा हो, इसी प्रकार मैं भी दृष्टा हूँ। तुम दृष्टा को ही देखना। यहाँ मुझसे का तात्पर्य तुमसे भी है। तुम तुम इसे जनक के साथ मत जोड़ देना। दृष्टा, साक्षी, ब्रह्म, परमात्मा सभी का एक ही है। मेरा, तुम्हारा, जनक का, सभी का। अष्टावक्र कहते हैं, हे जनक, तू दृष्टा है, साक्षी है, तुम भी देखो, तुम अपने आप को बंधा हुआ मान रहे हो, बंधन में मान रहे हो, तभी तो मुक्ति का उपाय करने की सोचते हो।
मोक्ष की प्राप्ति की सोचते हो, परमात्मा के दर्शन की सोचते हो। जिस दिन तुम स्वयं को मान लोगे कि तुम मुक्त हो, तुम दृष्टा हो, तुम साक्षी हो, तुम ब्रह्म हो, तुम स्वयं परमात्मा हो, ध्यान रखना उस दिन सारे उपाय, सारे अनुष्ठान वैसे के वैसे ही धरे रहेंगे, तुम्हें कुछ भी करने ना पड़ेंगे। तुम ध्यान दो, जरा बुद्धि से सोचो, तुम्हारे ऊपर ये सारे उपाय किसी के द्वारा बलात् करवाए जाते हैं। तुम उसको पहचानो। तुम, तुम्हारे गुरुजन, तुम्हारे पंडितजन क्या कहते हैं? वह तुम्हें कहते हैं कि तुम बंधन में हो, तुम मान लेते हो। वह कहते हैं तुम अज्ञानी हो, तुम मान लेते हो। उनका तो कार्य ही यही है। अगर वह तुम्हें पापी नहीं कहेंगे, अज्ञानी नहीं कहेंगे, तो उनका ज्ञान कौन लेगा? उनकी पौरता ही कैसे चलेगी? उनको ज्ञानी कौन मानेगा? कथावाचक, कथा करने वाला, गाने बजाने वाला, बीच बीच में नाच कूद कराने वाला अगर तुम्हें यह नहीं कहेगा कि तुम अज्ञानी हो तो उसका ज्ञान कौन लेगा? वह ज्ञानी कैसे होगा? तुम्हारे सामने कथा में राम कृष्ण या शिव बनाकर नाच नचाकर रुपया पैसा कमाने वाला क्या तुम्हें ज्ञान दे पाएगा? जरा सोचो तो सही। वह तो स्वयं ही अभी तक धन, पद, मान, प्रतिष्ठा इसी में ही उलझा हुआ है। वह तुम्हें मुक्त कैसे करेगा? तुमने देखा आजकल जो वक्ता कथा करने का कार्य करते हैं, ध्यान दो वह क्या करते हैं। चार घंटे की कथा में से दो घंटे तो भजन गायक को दे देते हैं, एक घंटा किसी को राम, कृष्ण, सुदामा, साईं इत्यादि बनाकर, देवता बनाकर लोगों को आशीर्वाद दिलवा देते हैं तथा बचा हुआ एक घंटा चुटकुले आदि सुना देते हैं। हो गई उनकी कथा, हो गई तुम्हारी मुक्ति, हो गए तुम मुक्त, बन गए तुम परमात्मा, बन गए तुम साक्षी। तुम ध्यान से देखो तो सही, मेरे यहाँ तुम आते हो, यहाँ गंभीर विषय पे बात होती है। अष्टावक्र, अष्टावक्र तुम्हें कंधे पे हाथ नहीं रखने देते।
अष्टावक्र ने पूरी कथा में, पूरे अष्टावक्र संहिता में एक भी जगह अपने मार्ग से हटके बात नहीं की। केवल एक ही बात कि तुम साक्षी हो, तुम दृष्टा हो, तुम परमात्मा हो, तुम्हें अनुष्ठान इत्यादि नहीं करने। मेरे यहाँ यहाँ भी जो सत्संग होता है उसमें मैं तुम्हें केवल एक ही चर्चा सुनाता हूँ कि तुम मुक्त हो, साक्षी हो, दृष्टा हो, तुम स्वयं को पहचानो, जागो, JAGTE RAHO.